उन्नीस से लेकर उन्नीस तक के चुनाव में यही देखने को मिला। यह क्रम तब टूटा जब उपचुनाव में दूसरी बार बसपा प्रत्याशी के रूप में विद्यावती पटेल निर्वाचित हुई। उन्नीस में विश्वनाथ पटेल, उन्नीस सौ बासठ में ब्रजराज सिंह तिवारी, उन्नीस सौ सड़सठ में मुनि प्रसाद शुक्ल, उन्नीस सौ बहत्तर में रामपाल सिंह, 1977 में चंद्रमणि त्रिपाठी, 1980 में राजेंद्र मिश्र, 1985 में नागेंद्र सिंह, 1990 में विशंभर पांडे, उन्नीस सौ तिरानवे में बुद्धसेन पटेल व उसके बाद हुए उपचुनाव और उन्नीस में विद्यावती पटेल विधायक बनी।
गुड़ को विगत अगर पीछे से देखा जाए तो वहाँ पर किसी भी प्रकार का विकास का नाम तो लिया ही नहीं गया। लोग अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए काम करते रह गए हैं। नेताओं का जो काम था वो व्यवसाय को बढ़ाना था, ना कि गुड़ के विकास को बढ़ाना था। आज जिस तरह से गुड़ में इतना बड़ा पेट जो सोलर प्लांट लग रहा है, उसमें अगर देखा जाए तो गुड़ के किसी भी नौजवान को वहाँ पर नौकरी नहीं दी गई है और ना ही वहाँ पर विकास की गई है। आप यहाँ से चले जाएँ गुड़ से लेकर के तमरा दुआरी तक चले जाएँ, रोड का नामो निशान नहीं है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि मैं जिस तरह से गुड़ की पिछड़ेपन को देख रहा हूँ।
पाँच साल हमारे यहाँ कांग्रेस पार्टी के विधायक रहे सुन्दरलाल तिवारी, टैंकर में कमीशन खाया। यही हाल हमारे नागेंद्र सिंह जी थे पंद्रह साल इस गुड़ क्षेत्र से विधायक। विकास नाम की कोई चीज़ नहीं हुई। सबसे बड़ी बात इस बार गुड़ क्षेत्र में क्षेत्रीय बात चल रहा है। बाहरी हटाओ गुड़ बचाओ का नारा लग रहा है। क्षेत्रीय नौजवान हमारे बम्बई दिल्ली में पलायन करने जा रहे हैं। यहाँ के नौजवान बेरोजगार हैं। सारे नौजवान एक तरफ एक हो चुके हैं और गुड़ क्षेत्र में झाड़ू पूरी तरह से लग चुका है। भारतीय जनता पार्टी और कांग्रेस और बीएसपी की जमानत जब्त होने जा रही है।
संकट है पेयजल है और दूसरा संकट है रोड की। कहीं गुड़ विधानसभा में चलने लायक रोड नहीं बची है। और तीसरा है कि हमारे गुड़ विधानसभा में जितने भी नवयुवक साथी हैं वो सब बेरोजगार, पढ़ लिख करके भी बेरोजगार हो गए हैं। हमारे गुड़ विधानसभा का दुर्भाग्य है कहें या सौभाग्य कहें कि आज विश्व का सबसे बड़ा सोलर प्लांट गुड़ में, गुड़ विधानसभा के बदवार ग्राम में पड़ा, लेकिन ज़मीनें तो हमारे किसानों को ली गई, उन्हें प्रलोभन दिया गया, उसका सही दाम नहीं दिया गया।
यहीं से एक बार विधायक बनने का क्रम टूटा और दूसरी बार विद्यावती रिपीट हुई हैं। अब तक सबसे ज्यादा गुड़ विधानसभा से तीन बार नागेंद्र सिंह ने जीत दर्ज की है। नागेंद्र सिंह ने पहली बार उन्नीस सौ पचासी में गुड़ से कांग्रेस विधायक बने। इसके बाद 2003 और 2008 में भाजपा विधायक चुने गए हैं।
2013 में नागेंद्र सिंह ने गुढ़ की जनता से आखिरी चुनाव होने की अपील की, बावजूद इसके जनता ने नागेंद्र सिंह को नकार दिया। इसके बाद भी नागेंद्र सिंह अपने वादे से मुकर कर चुनाव मैदान में पुनः कूद पड़े हैं।
रणनीति में कहीं कोई चूक नहीं हुई थी। हम पार्टी के कार्यों की बदौलत ही चुनाव लड़े थे। हमारे स्वयं के कुछ लोगों की अपनी व्यक्तिगत नाराज़गी रही होगी, इसलिए बहुत थोड़े मतों से मुझे पीछे रहना पड़ा है। हैं? आप वैसे जनता का भरपूर समर्थन मुझे मिला था। मैं अपनों से हारा हूँ, आम जनता से नहीं हारा हूँ।
फिर वही अपने फिर आ रहे हैं मैदान पे।
अब अपने कुछ समझ भी तो रहे हैं। जिनसे जो जिन्होंने जो कुछ भूलें की थी, अब उनको कुछ समझ भी आ रही है।
पिछली बार आपने मंच पे घोषणा की थी कि मैं अब चुनाव नहीं लड़ूँगा।
जी। मैं अब चुनाव नहीं लड़ूँगा, हार के मैं बाहर भागने वाला नहीं हूँ। और कोई भी ऐसा न चाहेगा। मैं जीत जाता तो मैं ये चुनाव न लड़ता, आप भी कह रहा हूँ, मेरी वही बात सच होती। जी।
कांग्रेस प्रत्याशी सुन्दरलाल तिवारी ने नागेंद्र सिंह को हराकर जीत दर्ज की थी, लेकिन अब क्षेत्र में व्यापक जन आक्रोश देखने को मिल रहा है। एक तो बाहरी प्रत्याशी होने का दंश, ऊपर से विकास का मुद्दा सिर चढ़कर बोल रहा है। अगर जनता 41 साल पुराने इतिहास को पुनः दोहराती है तो अब की बारी सुन्दरलाल तिवारी की है। 2013 के चुनाव में कुंवर कपिध्वज सिंह के रूप में एक उभरता हुआ युवा चेहरा गुढ़ की जनता को मिला है। कपिध्वज सिंह ने सुन्दरलाल तिवारी, नागेंद्र सिंह और मुनिराज पटेल की सीटी बजा दी थी। कपिध्वज सिंह 25,510 मत प्राप्त करने में कामयाब हुए थे। कपिध्वज सिंह अब की बार विधानसभा क्षेत्र के स्थानीय मुद्दों के साथ सपा की साइकिल में सवार होकर चुनाव मैदान में हैं।
मुद्दे तो गुढ़ विधानसभा क्षेत्र बाहरी प्रतिनिधित्व होने के कारण पिछले कई पंचवर्षीय से विकास में बहुत पीछे रह गया है और जनता के अधिकारों का बड़े ही क्रूरता से हनन हुआ है। गुड़ विधानसभा क्षेत्र मूलभूत सुविधाओं से वंचित है, चाहे वो स्वास्थ्य की हो, शिक्षा हो, रोज़गार के अवसर की बात हो, कोई भी विषय हो, उसमें गुड़ विधानसभा का क्षेत्र बहुत पीछे है। दूसरा सबसे महत्वपूर्ण और सबसे बड़ा मुद्दा इस बार गुड़ विधानसभा क्षेत्र में स्थानीय प्रतिनिधित्व का है। विगत कई पंचवर्षीय से बाहर के नेता यहाँ से चुनाव लड़ते हैं और किन्हीं कारणों से जनता का प्रतिनिधित्व उनको मिल जाता है।
और वो वैसा ही स्वभाव व्यवहार जनता से करते हैं जैसा एक घर के बाहरी व्यक्ति घर के आदमी से करता है। इस बार गुढ़ विधानसभा क्षेत्र की जनता, वहाँ के मतदाता संकल्पित हैं कि इस बार जिसको भी चुनेंगे अपने क्षेत्र के ही प्रत्याशी को चुनेंगे। निसंदेह पावर प्लांट लगा है, एशिया का सबसे बड़ा है। और जब ये प्लांट स्थापित होने की शुरुआत हुई थी तब ये सरकार ने आश्वस्त किया था कि स्थानीय नौजवानों को इसमें रोज़गार पाने में प्राथमिकता दी जाएगी, परंतु जैसा सरकारें सदैव करती हैं, काम निकल जाने के बाद वर्तमान में वहाँ स्थानीय युवाओं को रोज़गार के कोई अवसर नहीं है। सारा अधिकार और सारी व्यवस्था बाहर के रोज़गारों युवाओं के लिए है। गुढ़ विधानसभा क्षेत्र के रोज युवा रोज़गार से पूरी तरह वंचित है।
विधानसभा चुनाव 2018 में एक बार फिर मुकाबले में चार चेहरे वही हैं जो कि विधानसभा चुनाव 2013 में थे। सुन्दरलाल तिवारी, नागेन्द्र सिंह, मुनिराज पटेल और सपा से कुंवर कपिध्वज सिंह। जीत का सेहरा किसके सिर बंधेगा यह कहना मुश्किल है, लेकिन इतना जरूर है कांग्रेस भाजपा के लिए जीत आसान नहीं होगी। REWA DARSHAN के लिए ब्यूरो रिपोर्ट।